हेलो एवरीवन, आज हम जानने वाले हैं कि Cognation, Cognation वर्ड का मतलब क्या होता है। तो फ्रेंड्स, इस वर्ड का मतलब होता है अनुभूति, बंधुता, खून का रिश्ता या बंधुत्व। यानी कि अनुभूति, बंधुता, बंधुता या खून का रिश्ता या बंधुत्व, इन सभी का मतलब होता है Cognation. तो भाई इस वर्ड का कुछ उदाहरण, कुछ सेंटेंसेस हम लोग देख लेते हैं, समझ लेते हैं। These infections can adversely affect cognition and educational achievement. तो कहने का अर्थ हुआ कि ये संक्रमण अनुभूति और शैक्षिक उपलब्धि क्या है, उपलब्धि पर, पर प्रतिकूल प्रभाव डाल सकती है। तो यानी ये जो संक्रमण है, ये जो इन्फेक्शन है, अनुभूति और शैक्षिक उपलब्धि अचीवमेंट पर प्रतिकूल प्रभाव डाल सकते हैं। तो दोस्तों हम लोग सीख चुके हैं, जान चुके हैं, समझ चुके हैं कि Cognation का मतलब होता है अनुभूति, बंधुता, खून का रिश्ता या बंधुत्व।
तो इसी तरह के डेली नए नए वर्ड सीखने के लिए, जाने के लिए अभी लाइक और सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को, ताकि आप यहाँ डेली नए नए इंटरेस्टिंग वर्ड हमेशा सीख सकें, क्योंकि हमारे चैनल पर प्रतिदिन नए नए इंग्लिश वर्ड से रिलेटेड वीडियोस अपलोड किए जा रहे हैं, जिसे देख के और सीख के आप अपने अंग्रेजी को और बेहतर से बेहतर बना सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।